मैं हूँ चेताली आप सबको मेरे चैनल आई लव गार्डिनिंग सोमज में स्वागत है और यह जो आप लोग देख रहे हैं यह है ड्रागन फ्रूट यह हमने देखी है न्यू मर्केट में न्यू मर्केट में दुर्गापुजा की शॉपिंग करने गाये थे और वहां पर द प्रूट के कटे हुए फ्रूट्स नहीं खाते हैं तो यह फर्स टाइम है क्योंकि हमारे यहां पर ज्यादा फ्रूट्स की दुकान में यह फ्रूट्स नहीं मिलते हैं तो पहली बार हमने देखी है तो खा ही लेते हैं यह सोच के दुकानदार को बोले है कि यह एक 1 kg 100 रुपीज तो हमने एक ही लिए है इसे वजन करके दी है तो 30 रुपीज हुए है तो ये हमारे लिए फुरूटा रहे है ये देखिए और मेरे बेटे के हाथ में दी है तो वो बहुत खुश तो फिर हम लोग ये खाने लगे ये मेरे बेटी खा रहे है, मेरे बेटी और मैं तीनों मिलके गए थे मार्केटिंग करने और तीनों मिलके ही ये ड्रागन फूर्ट खाए है बहुत अच्छे लगे हमको ये खाने में आज के वीडियो की टॉपिक है ड्रागन फ्रूट की प्लैंट कैसे लगाते हैं वो दिखाना तो चलिए स्टार्ट करते हैं ड्रागन फ्रूट की प्लैंट लगाना ये है मेरे ड्रैगन फ्रूट के प्लैंस, कुछी दिन पहले मैंने इस प्लैंट को पर्टिस की है और वो वीडियो मैंने आप सब से शेर की है, आज मैं इसे कैसे लगाती हूँ, वो शेर करूँगी, ये सीट से बने हुए प्लैंस है, तो बहुत दिन लगेंगे इसमें लिए आप सबसे पहले एक बड़ा सा पॉट ली जिए मेरे पास एक बाकेट थी तो मैंने बड़ा एक पाकेट ली है और मेरे प्लैंट सीट से बनी हुए है तो बहुत दिन लगेंगे इसे बड़े होने में ड्रैगन फूट प्लैंट लागाने के लिए मैंने 40% सेंड ली है 20 20% कोकूपीट 20% नॉर्मल गार्डेंड सॉयल और 20% भर्मी कॉम्पोस और गोबरखाट एक साथ मिला के लिए है मैंने यहाँ पर सैंड जादा ली है क्योंकि ज्यादा ली है क्योंकि ज्यादा सैंड होने से पानी जमा नहीं होगी वेल्डेंड हो जाएगी इसलिए मैंने पर ज्यादा सैंडली है तो आप भी क्या लगिएगा कि मिट्टी जब बनाएंगे उसमें सैंड ज्यादा मात्रा में हो एक एक्टस टाइप के प्लैंट है इसे ज्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है मैं इसकी पैकेट को काटके इस बकेट में इस प्लैंट को बिठाओंगी जो मिट्टी मैंने बनाई है अब मैं नीचे थोरा बहुती से डाल के इस प्लैंट को बिठाओंगी लेकिन ये प्लैंट बहुती नीचे चले जा रहे है तो मैं इसके उपर और भी मिट्टी डालूंगी उसके बाद इस प्लैन को बिठाओंगी उसके बाद मैंने इस प्लैन को बिठा दी है और चारों तरफ मिक्सचर की गई सोयल को दे दी है अब देखिए मेरे प्लैन इस तरह से लग गये है ड्रागन फूर्ट प्लैंट वाइन प्लैंट नहीं है लेकिन फिर भी हमें इसे एक सपोर्ट देने की जरूरत है यह देखिए मैंने एक पीवेसी पाइप दे रखी है क्योंकि यह प्लैंट जितना भी स्ट्रेट रहेगी वह उतना ही अच्छी लगती है देखने में और इसी तरह से मेरे ड्रागन फूर्ट प्लैंट को लगा ली है अब इंतिजार करते हैं इसकी फ्लावरिंग की तो देखते हैं एक साल या दो साल फ्लावरिंग तो होगी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज मुझे लाइक और सब्सक्राइब पीजिएगा और अ आपको यह झात्ती हैं इसकी बझा hardware दोस।्स्ददळश क्या आपकी मुझे ऑ ही तो ह।बराते हैं रहोगी हैं वीडियोर के आपको बशारा अने बतारा हैं तो हैं आपको यह।ू। करते हैं गोस्ति बतकते हैं इसकी लिर 11 आूपको यह चो खाने चल Sh